अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ चिकन सालन की रेसिपी शेयर करने वाली हूं। अगर आपका सालन में प्याज तैरता है और उसका ग्रेवी बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं बनता है तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मैं जिस तरह से चिकन आलू की सालन की रेसिपी घर पर बनाती हूँ, आप लोगों के साथ वही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही मज़ेदार का बनता है और सबको बहुत ही पसंद आता है। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को भी बहुत ही पसंद आएगा। चिकन आलू सालन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन बड़े आलू को पानी से साफ़ कर उसका छिलका उतार कर पानी से साफ़ करने के बाद इस तरह से लंबे शेप में कट कर लिया है। और मैंने यहाँ पर ले लिया है सात सौ ग्राम के करीब चिकन, जिसे मैंने पानी से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा मसाला डाल देती हूँ, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। इसी तरह से हमें आलू में भी डाल देना है हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। हम यहाँ पर नमक ऐड नहीं करेंगे। अगर हम यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे आलू को पकने में बहुत टाइम लगेगा। तो सबसे पहले हम आलू में मसाले को मिक्स कर लेंगे, उसी के साथ हमें चिकन में भी मसाले को मिक्स कर लेना है। मैंने चिकन में थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला हुआ है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, इसे चिकन को मैं दस मिनट के लिए साइड पर रख लूँगी, लेकिन हमें आलू को फ़ौरन ही फ्राई कर लेना है। तो चलिए हम चलते हैं गैस स्टोव की तरफ। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन रखा है, इसी पर ही मैं चिकन सालन बनाने वाली हूँ। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ थोड़ा सा तेल और अब मैं यहाँ पर आलू को फ्राई करके निकालूंगी। हाई मीडियम फ्लेम पर हम आलू को जब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर जो है चेंज ना हो जाए, यानी इसको ऊपर का एक अच्छा सा कोटिंग ना आ जाए, हमें इसे फ्राई कर लेना है। और इसे फ्राई करते वक्त हमें स्टोव का फ्लेम हाई मीडियम पर ही रखना है। अब देखिए यहाँ पर आलू का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल लेती हूँ। अगर हम सालन में इस तरह से आलू को फ्राई करके पकाते हैं तो उसका जो टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ पर जो है आलू को फ्राई करने में थोड़ा सा गल भी जाता है और सालन में पकने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो अब मैं यहाँ पर चिकन भी डाल देती हूँ। चिकन को भी हमें फ्राई करके निकालना है। हाई मीडियम फ्लेम पर हम चिकन को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस तरह से उलट पुलट करते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसके ऊपर का कलर हल्का सा चेंज होने हो जाएगा, तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। हल्का सा जो मार्क आ जाता है फ्राई होने के बाद, वही कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अब मैं चिकन को निकाल लेती हूँ और बाकी के भी चिकन पीसेस को हमें डाल देना है। लेग पीसेस को मैंने रखा है क्योंकि वो थोड़ा सा टाइम लगता है फ्राई होने में। चिकन को फ्राई करने के पहले हम जो जिसमें मसाले मिलाए थे उसमें थोड़ा सा चिकन का पानी एक्स्ट्रा जो बच जाता है हमें उसे यहाँ पर नहीं डालना है, सिर्फ हम चिकन को डालकर ही फ्राई करेंगे। अब मैं सभी चिकन के पीसेस को निकाल लेती हूँ तेल से छान कर। अब हमें यहाँ पर कुछ खड़े मसाले डाल देना है। खड़े मसालों में अब हमें चाहिए एक तेज़पत्ता, इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ थोड़ा सा काली मिर्च, लौंग, तीन से चार लौंग लिया है, आठ से दस काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का पत्ता आप देख सकते हैं, दो छोटी इलायची, एक छोटी चम्मच हमें साबुत जीरा ले लेना है। कुछ सेकंड के लिए हम इसे तेल पर सौटे कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक बड़ी प्याज को पेस्ट करके और हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर पका लेना है जब तक इसका कच्चापन चला जाए। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है ताकि इसका भी कच्चापन चला जाए। और साथ ही मैंने यहाँ पर एक बड़ी टमाटर का भी पेस्ट कर लिया है, इसे भी मैं यहाँ पर डाल देती हूँ और इसे भी हमें भून लेना है इसके कच्चेपन जाने तक। अब मैं यहाँ पर पाउडर मसाला डाल देती हूँ। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, दो छोटी चम्मच हमें धनिया पाउडर लेना है, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सभी पाउडर मसालों को हम सूखा सा भून लेंगे। हल्दी पाउडर हमें नहीं डालना है, हमने चिकन में थोड़ा सा डाला हुआ है इसलिए मैं यहाँ पर नहीं डालूंगी। दो चम्मच मैंने यहाँ पर टोमेटो केचप ऐड किया है। अब मैं इसे भी अच्छी तरह से मसाले के साथ मिला लूँगी। स्टोव के लो फ्लेम पर हम मसाले को तब तक भुनेंगे जब तक मसाले से तेल ना छोड़ने लगे। इसी दौरान मैं यहाँ पर एक चम्मच बटर भी डाल देती हूँ। अगर आपको यहाँ पर तेल कम लग रहा है तो आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर एक चम्मच बटर ऐड कर लिया है। मसाले को अच्छी तरह से पकाने के बाद अब हमें यहाँ पर तला हुआ आलू डाल देना है। आलू को हम मसाले के साथ थोड़ी देर के लिए भूनते हुए पका लेंगे, ढककर इस तरह से बर्तन को। तो देखिए आलू को मैंने अच्छी तरह से मसाले मसाले के साथ पका लिया है भूनते हुए, मसाले से तेल भी छोड़ने लगा है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चिकन। चिकन को भी हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है, उसे मैं यहाँ पर डाल दूँगी। इस तरह से अगर फ्राई किया हुआ चिकन सालन आप बनाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार का लगेगा चिकन सालन खाने में। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ नमक, दो छोटी चम्मच के करीब, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। इसी के साथ कसूरी मेथी भी हमें डाल देना है। अब मैं यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्च डाल देती हूँ और साथ ही हमें यहाँ पर पानी डाल देना है। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा। मैं यहाँ पर दो ग्लास के करीब पानी डाल देती हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर चिकन का जो है ग्रेवी में थोड़ा सा पतला रखने वाली हूँ, ताकि आप लोग देखें यहाँ पर ग्रेवी में बिल्कुल भी मसाला जो प्याज बिल्कुल भी तैरता हुआ नहीं दिखेगा। बहुत ही मज़ेदार का मसाला बनकर तैयार होता है। मैंने यहाँ पर डेढ़ दो ग्लास के करीब पानी डालकर बर्तन को लीड से कवर कर लिया है। बीस से पच्चीस मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। एक से दो बार बीच में इसका लीड हटाकर इस तरह से आपको चम्मच चला लेना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Chicken Curry बिल्कुल बनकर तैयार है। इसका मसाले का टेक्सचर देखिए, और मैं इसे ज़्यादा नहीं पकाऊंगी। इसका मसाला का ग्रेवी जो है मैं इतना ही थिकनेस रखने वाली हूँ। अगर आपको और थोड़ा सा सूखा सा मसाला चाहिए तो आप और थोड़ी देर के लिए इसे पका सकते हैं। आलू भी अच्छी तरह से गल चुका है, आप देख सकते हैं।
सबसे आखिर में मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल देती हूँ। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप ज़रूर इस तरह से बनाकर देखिए। और स्टोव को ऑफ़ करने के बाद मैं यहाँ पर हरे धनिया को बारीक काट कर डाल दूँगी और अच्छी तरह से हमें इसे मिला देना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा चिकन सालन बिल्कुल बनकर तैयार है। इसका ग्रेवी देखिए बहुत ही मज़ेदार शानदार बनकर तैयार होता है। मैं जब भी इसे घर पर बनाती हूँ सभी लोगों को बहुत ही पसंद आता है। सिंपल सा रेसिपी है। अगर आप बैचलर हैं तो आप इस रेसिपी को भी बना बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने में आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगी। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है। घर के बेसिक मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाता है। कोई भी तामझाम नहीं है। सिंपल सा रेसिपी है, एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, सच में आप लोगों को भी पसंद आएगा और साथ ही आपके घर वालों को भी बहुत ही पसंद आएगा। इस चिकन सालन को आप खुश्का पुलाव के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन मैंने इसे सर्व किया है खुश्का के साथ। बहुत ही लाजवाब लगा खाने में, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो फ्रेंड्स, अगर आज की चिकन सालन की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।